तो स्टार्ट करें हेलो जंता जनार्दन कैसे हैं आप लोग तो मैंने फाइनली वेब सीरीज किलर सूप देख ली है तो कैसी है ये सीरीज चलिए बिना टाइम वेस्ट के वे इस सीरीज पर बात करते हैं लेकिन स्टोरी अस्टार्ट होते ही पता लगता है कि यहां एक confusion लगी हुई है जहां लोग अपनों को ही धोखा दे रहे हैं और साजिस कर रहे हैं जहां कोई किसी का अपना नहीं है और सब डरावना है एक वाइप है स्वाती जिसे कोंकना सिंसर मा प्ले कर रही है और एक फत अतरनाक इंसान है उमेश जिसे भी मनोजवाजबाई प्ले कर रहे है और स्टोरी इनी के आसपास फूंती है स्वाती अपने पती के साथ प्यार का दिखावा करती है लेकिन उसका अफेर उमेश के साथ है लेकिन उमेश स्वाती के पती को ब्लेक मिल कर रहा है वहीं प्रभ अपने भाई के साथ भी बैमानी करता है, लेकिन अर्विंद सेठी भी अपने भाई से प्यार करता है, पर उसके भी काले कारनामे हैं, जो उसका पीछा नहीं छोडती है, मतलब ये स्टोरी धोके से भड़ी हुई है, लेकिन आपको इंगेज रखती है, किलर सूप की भी अप पंजाब और सोनची रईया जैसी बहतरीन फिल्में बनाई है, उन्होंने स्क्रीन प्ले को बांध कर रखा है, पहली वार किसी सीरीज को डारेक्ट करने वाले अभिसेख चोगे का ये काम अच्छा है, इस सीरीज में एक्टिंग के लिए सिर्फ एक वर्ट बोल सकते हैं, स तोनों केरेक्टर एक दूसरे से काफी अलग है, मानों वो अलग इंसान हो, और सेम मनोज बाजबई ने यहां दिखाया है, प्रभाकर और उमेस दोनों के केरेक्टर को एकदम अलग तरीके से प्ले किया है मनोज सर ने, उनकी एक्टिंग का एक्सपेंशन देखकर आप नफरत हो जाईगी, यहां नफरत वर्ड नेगिटिव में नहीं है, बलकि वो पॉजटिव में है, वहीं साइजी सिंदे की बात करे तो सूल में क्रप्ट एमले का रोल प्ले करने वाले यह एक्टर यहां भी वैसा ही काम कर गया है, गुस्से में रहने वाले अर्विन सेट में तमिल में ही बात करते हैं, जहां तक मुझे लगता है, यह सीरीज का एक पॉजटिव पॉइंट है, क्यूंकि इससे सीरीज असलियत के करीब लगती है, यह सीरीज एक डार्क कॉमेडी है, आपको गुस्सा और किसी के मौत वाले सीन पर हसी भी आ सकती है, इसके लिए ड लेल आइकन जरूर दबाएएगा ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुचे और वीडियो को लाइक और सेर करना मत बूलियेगा, आप तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैए